ओम शांती, मीठे बच्चे, आज की मुरली, 5 नवंबर 2023 दिन रविवार की प्रातह मुरली, रिवाईज 10 मार्च 1996 मधुबन, करणहार और करावनहार की स्मृती से करमातीत स्थिती का अनुभव, आज कल्यानकारी बाप अपने साथी कल्यानकारी बच्चों को देख रहे हैं, सभी बच्चे बहुत ही लगन से प्यार से विश्व कल्यानका कार्य करने में लगे हुए हैं, ऐसे साथियों को देख बाप दादा सदावा, साथी बच्चे वा, यह गीत गाते रहते हैं, आप सभी भी वावा के गीत गाते रहते होना, आज बाप दादा ने चारों और के स तो सेवा और स्वपुरुशार्थ दोनों के गती में क्या देखा होगा? आप जानते हो, सेवा की गती तीवर है, वास्व पुरुशार्थ की गती तीवर है. क्या है? दोनों का बैलेंस है. नहीं है? तो विश्व परिवर्तन की आत्माओं को वा प्रकृती को ब्लैसिन कब मिलेगी? क्योंकि बैलेंस से जो आप सभी को ब्लैसिन मिली हैं, वह औरों को मिलेगी तो अंतर क्यों? कहलाते क्या हो कर्मयोगी वा सिर्फ योगी? कर्मयोगी हो ना पक्का है ना तो सेवा भी कर्म है ना, कर्म में आते हो, बोलते हो, वादरिष्टी देते हो, कोर्स कराते हो, म्यूजियम समझाते हो, यह सब श्रिष्ट कर्म अर्थात सेवा है, तो कर्मयोगी अर्थात कर्म के समय भी योग का बैलेंस, लेकिन आप खुद ही कह रहे हो कि बैलेंस कम हो जा बहुत पुरानी बात है, बाप दादा ने देखा कि सेवा वाकर्म और स्वपुरुशार्थ अर्थात योग्युक्त, तो दोनों का बैलेंस रखने के लिए विशेश एक ही शब्द याद रखो वह कौन सा? बाप करावनहार है और मैं आत्मा, मैं फलानी नहीं, आत्मा करणहार हूँ, तो करन करावनहार यह एक शब्द आपका बैलेंस बहुत सहज बनाएगा। स्वपुरुशार्थ का बैलेंस या गती कभी भी कम होती है, उसका कारण क्या? करनहार के बजाए मैं ही करने वाली आवाला हूँ, करनहार के बजाए अपने को करावनहार समझ लेते हो, मैं कर रहा हूँ, जो भी जिस प्रकार की भी माया आती है, उसका गेट कौन सा है? माया का सबसे अच्छा सहज गेट जानते तो हो ही मैं तो यह गेट अभी पूरा बंद नहीं किया है ऐसा बंद करते हो जो माया सहज ही खोल लेती है और आ जाती है अगर करनहार हूँ तो कराने वाला अवश्य याद आएगा कर रही हूँ, कर रहा हूँ, लेकिन कराने वाला बाप है बिना करावनहार के करनहार बंद नहीं सकते है दबल रूप से करावनहार की स्मिति चाहिए एक तो बाप करावनहार है और दूसरा मैं आत्मा भी इन करमेंद्रियों द्वारा कर्म कराने वाली हूँ इससे क्या होगा कि कर्म करते भी कर्म के अच्छे या बुरे प्रभाव में नहीं आएंगे इसको कहते हैं कर्मातीत अवस्था आप सबका लक्ष्य क्या है? कर्मातीत बनना है न या थोड़ा-थोड़ा कर्म बंधन रहा तो कोई हर्जा नहीं रहना चाहिए या नहीं रहना चाहिए? कर्मातीत बनना है बाप से प्यार की निशानी है कर्मातीत बनना तो करावनहार होकर कर्म करो कराओ, करमेंदरिया आप से नहीं करावें लेकिन आप करमेंदरियों से कराओ बिल्कुल अपने को न्यारा समझ कर्म कराना यह consciousness इमर्ज रूप में हो मर्ज रूप में नहीं मर्ज रूप में कभी करावनहार के बजाए करमेंद्रियों के अर्थात मन के बुद्धी के संसकार के वश हो जाते हैं कारण करावनहार आत्मा हूँ, मालिक हूँ, विशेश आत्मा, मास्टर सर्वशक्तिवान आत्मा हूँ, यह स्मृती मालिकपन की स्मृती दिलाती है नहीं तो कभी मन आपको चलाता और कभी आप मन को चलाते, इसलिए सदा नेचुरल मनमनाभव की स्थिती नहीं रहती मैं अलग हूँ बिलकुल और सिर्फ अलग नहीं लेकिन मालिक हूँ बाप को याद करने से मैं बालक हूँ और मैं आत्मा कराने वाली हूँ तो मालिक हूँ अभी यह अभ्यास अटेंशन में कम है सेवा में बहुत अच्छा लगे हुए हो लेकिन लक्ष्य क्या है? अभी अभी थोड़े समय के लिए यह अभ्यास कर सकते हो, अलग हो सकते हो, या ऐसे अटैच हो गए हो जो डिटैच होने में टाइम चाहिए. कितने टाइम में अलग हो सकते हो, पांच मिनट चाहिए, एक मिनट चाहिए वा एक सेकेंड चाहिए, एक सेकेंड में हो सकते हो, पांडव एक सेकेंड में एकदम अलग हो सकते हो, आत्मा अलग मालिक और करमेंद्रिया करमचारी अलग यह अभ्यास जब चाहो तब होना चाहि अच्छा, अभी अभी एक सेकेंड में न्यारे और बाप के प्यारे बन जाओ पावर्फुल अभ्यास करो, बस मैं हूँ ही न्यारी यह करमेंद्रियां हमारी साथी हैं, कर्म की साथी हैं, लेकिन मैं न्यारा और प्यारा हूँ अभी एक सेकेंड में अभ्यास दोहराओ ड्रिल सहज लगता है कि मुश्किल है सहज है तो सारे दिन में कर्म के समय यह स्मृती इमर्च करो तो कर्मातीत स्थिती का अनुभव सहज करेंगे क्योंकि सेवावा कर्म को छोड़ सकते हो छोड़ेंगे क्या? करना ही है तपस्या में बैठना यह भी तो कर्म है तो बिना कर्म के वाबिना सेवा के तो रह नहीं सकते हो और रहना भी नहीं है क्योंकि समय कम है और सेवा अभी भी बहुत है सेवा की रूपरेखा बदली है लेकिन अभी भी कई आत्माओं का उल्हना रहा हुआ है इसलिए सेवा और स्वपुरुशार्थ दोनों का बैलेंस रखो ऐसे नहीं कि सेवा में बहुत बिजी थेना इसलिए स्वपुरुशार्थ कम हो गया नहीं और ही सेवा में स्वपुरुशार्थ का अटेंशन ज्यादा चाहिए क्योंकि माया को आने की मारजिन सेवा में बहुत प्रकार से होती है नाम सेवा लेकिन होता है स्वार्थ अपने को आगे बढ़ाना है लेकिन बढ़ाते हुए बैलेंस को नहीं भूलना है क्योंकि सेवा में ही स्वभाव, संबंध का विस्तार होता है और माया चांस भी लेती है थोड़ा सा बैलेंस कम हुआ और माया नयान्या रूप धारन कर लेती है, पुराने रूप में नहीं आएगी नयने रूप में, नई-नई परिस्थिती के रूप में, संपर्प के रूप में आती है तो अलग में सेवा को छोड़ कर अगर बाप दादा बिठा दे, एक मास बिठाए, पंद्रह दिन बिठाए, तो करमातीत हो जाएंगे एक मास दे बस कुछ नहीं करो, बैठे रहो, तपस्या करो, खाना भी एक बार बनाओ बस फिर करमातीत बन जाएंगे, नहीं बनेंगे अगर बैलिंस का अभ्यास नहीं है, तो कितना भी एक मास क्या, दो मास भी बैठ जाओ, लेकिन मन नहीं बैठेगा, तन बैठ जाएगा और बिठाना है मन को न की सिर्फ तन को तन के साथ मन को भी बिठाना है, बैठ जाए बस बाप और मैं दूसरा न कोई तो एक मास ऐसी तपस्या कर सकते हो या सेवा याद आएगी बाप दादा वा ड्रामा दिखाता रहता है कि दिन प्रति दिन सेवा बढ़नी ही है तो बैठ कैसे जाएंगे जो एक साल पहले आपकी सेवा थी और इस साल जो सेवा की वह बढ़ी है या कम हुई है बढ़ गई है ना नचाहते भी सेवा के बंधन में बंधे हुए हो लेकिन बैलेंस से सेवा का बंधन बंधन नहीं समबंध होगा जैसे लौकिक संबंध में समझते हो कि एक है कर्म बंधन और एक है सेवा का संबंध तो बंधन का अनुभव नहीं होगा, सेवा का स्वीट संबंध है तो क्या अटेंशन देंगे? सेवा और स्व पुरुशार्थ का बैलेंस सेवा के अती में नहीं जाओ बस मेरे को ही करनी है, मैं ही कर सकती हूँ, नहीं कराने वाला करा रहा है, मैं निमित करनहार हूँ तो जिम्मेवारी होते भी थकावट कम होगी कई बच्चे कहते हैं, बहुत सेवा की है, ना तो थक गए है, माथा भारी हो गया है तो माथा भारी नहीं होगा और ही करावनहार बाप बहुत अच्छा मसास करेगा और माथा और ही फ्रेश हो जाएगा ठकावट नहीं होगी, एनर्जी एक्स्ट्रा आएगी जब साइन्स की दवाईयों से शरीर में एनर्जी आ सकती है तो क्या बाप की याद से आत्मा में एनर्जी नहीं आ सकती और आत्मा में एनर्जी आई तो शरीर में प्रभाव आटोमेटिकली पड़ता है अनुभवी भी हो, कभी-कभी तो अनुभव होता है फिर चलते चलते लाइन बदली हो जाती है और पता नहीं पड़ता है जब कोई उदासी ठकावट या माथा भारी होता है ना फिर होश आता है क्या हुआ क्यों हुआ लेकिन सिर्फ एक शब्द करणहार और करावनहार याद करो मुश्किल है या सहज है बोलो हाजी देश में कितने बने हैं? 9 लाक बने है और भारत में बने हैं? नहीं बने है तो आप ही समापती के कांटे को आगे नहीं बढ़ने देते बैलन्स रखो डायमंड जुबली है ना तो खूब सेवा करो लेकिन बैलन्स रखकर सेवा करो तो प्रजा जल्दी बनेंगी टाइम नहीं लगेगा प्रकृती भी बहुत ठक गई है आत्माए भी निराश हो गई है और जब निराश होते हैं तो किसको याद करते हैं? भगवान बाप को याद करते हैं लेकिन उसका पूरा परिचय न होने के कारण आप देवी देवताओं को ज्यादा याद करते हैं तो निराश आत्माओं की पुकार आपको सुनने में नहीं आती आती है कि अपने में ही मस्त हो मर्सीफुल होना बाप को भी क्या कहते हैं? मर्सीफुल और सब धर्म वाले मर्सी जरूर मांगते हैं सुख नहीं मांगेगे लेकिन मर्सी सब को चाहिए तो कौन देने वाला है? आप देने वाले होना या लेने वाले हो लेकर देने वाले दाता के बच्चे होना तो अपने भाई बहिनों के उपर रहम दिल बनो और रहम दिल बन सेवा करेंगे तो उसमें निमित भाव स्वत्थी होगा किसी पर भी चाहे कितना भी बुरा हो लेकिन अगर आपको उस आत्मा के प्रती रहम है तो आपको उसके प्रती कभी भी घ्रेना या इर्शा या क्रोध की भावना नहीं आएगी रहम की भावना सहज निमित भाव इमर्च कर देती है मतलब का रहम नहीं, सच्चा रहम मतलब का रहम भी होता है, किसी आत्मा के प्रती अंदर लगाव होता है और समझते हैं रहम पड़ रहा है तो वह हुआ मतलब का रहम सच्चा रहम नहीं, सच्चे रहम में कोई लगाव नहीं, कोई देह भान नहीं, आत्मा आत्मा पर रहन कर रही है देह अभिमान वा देह के किसी भी आकर्षन का नाम निशान नहीं कोई का लगाव बॉडी से होता है और कोई का लगाव गुनों से विशेष्टा से भी होता है लेकिन विशेष्टा वा गुन देने वाला कौन? आत्मा तो फिर भी कितनी भी बड़ी हो लेकिन बाप से लेवता लेने वाली है अपना नहीं है बाप ने दिया है तो क्यों नहीं डाइरेक्ट दाता से लो इसलिए कहा कि स्वार्थ का रहम नहीं कई बच्चे ऐसे नाजंखरे दिखाते हैं होगा स्वार्थ और कहेंगे मुझे रहम पड़ता है, और कुछ भी नहीं है, सिर्फ रहम है, लेकिन चेक करो नेक स्वार्थ रहम है, लगाव मुक्त रहम है, कोई अलपकाल की प्राप्ती के कारण तो रहम नहीं है, फिर कहेंगे बहुत अच्छी है ना, बहुत अच्छा है इसलिए थोड़ा, थोड़े की छुट्टी नहीं है, अगर करमातीत बनना है, तो यह सभी रुकावटे हैं, जो बोड़ी कॉंसेस में ले आती हैं, अच्छा है, लेकिन बनाने वाला कौन? अच्छाई भले धारन करो, लेकिन अच्छाई में प्रभावित नहीं हो, न्यारे और बाप के प्यारे, जो बाप के प्यारे हैं, वह सदा सेफ हैं, समझा, अगर सेवा को बढ़ाते हो और बढ़ाना ही है, तो स्थापना को भी नज़्दीक लाना है या नहीं, कौन लाएग बाप लाएगा, सभी लाएंगे, साथी है न, अकेला बाप भी कुछ नहीं कर सकता, सिवाए आप साथी बच्चों के, देखो बाप को अगर समझाना भी है, तो भी शरीर का साथ लेना पड़ता है, बिना शरीर के साथ के बोल सकता है, चाहे पुरानी गाड़ी हो चाहे अधार तो लेना पड़ता है, बिना आधार के कर नहीं सकता, ब्रहमा बाप का साथ लियाना, तभी तो आप ब्रहमन बने, ब्रहमा कुमार कहते हो, शिवकुमार नहीं कहते हो, क्योंकि निराकार बाप को भी साकार का आधार लेना ही है, जैसे साकार ब्रहमा का आधार लिया अभी भी ब्रह्मा के अव्यक्त फरिष्टे के रूप में आधार लेने के बिना आपकी पालना नहीं कर सकते हैं चाहे साकार में लिया, चाहे आकार रूप में लिया, लेकिन आत्मा का आधार साथ लेना ही पड़ता है वैसे तो आलमाइटी अथारिटी है, जब जादूगर विनाशी खेल सेकेंड में दिखा सकते हैं, तो क्या आलमाइटी अथारिटी जो चाहे वह नहीं कर सकता है कर सकता है अभी अभी विनाश को ला सकता है अकेला ला सकता है अकेला नहीं कर सकता चाहे आलमाइटी अथौरिटी भी है लेकिन आप साथियों के संबंध में बंधा हुआ है तो बाप का आप से कितना प्यार है चाहे कर सकता है लेकिन नहीं कर सकता जादू की लकडी नहीं घुमा सकता है, क्या? लेकिन बाप कहते हैं कि राज्य अधिकारी कौन बनेगा? बाप बनेगा क्या? आप बनेंगे स्थापना तो कर ले, विनाश भी कर ले, लेकिन राज्य कौन करेगा? बिना आपके काम चलेगा इसलिए बाप को आप सभी को करमातीत बनाना ही है बनना ही है ना कि बाप जबरदस्ती बनाए बाप को बनाना है और आप सब को बनना ही है यह है स्वीट ड्रामा ड्रामा अच्छा लगता है ना कि कभी-कभी तंग हो जाते हो, यह क्या बना? यह बदलना चाहिए सोचते हो बाप भी कहते हैं बना-बनाया ड्रामा है यह बदल नहीं सकता रिपीट होना है लेकिन बदल नहीं सकता ड्रामा में इस आपके अंतिन जन्म को पावर्स है है ड्रामा, लेकिन ड्रामा में इस श्रिष्ट ब्राह्मन जन्द में बहुत ही पावर्स मिली हुई है बाप ने विल किया है, इसीलिए विल पावर है तो कौन सा शब्द याद रखेंगे? करंकरावनहार पक्का या प्लेन में जाते जाते भूल जाएंगे? भूलना नहीं अभी फिर से अपने को शरीर के बंधन से न्यारा करमातीच स्टेज कर्म करा रहे हैं लेकिन न्यारा देख रहे हैं, बात कर रहे हैं लेकिन न्यारा मालिक और बाप द्वारा निमित आत्मा हूँ इस स्मृती में फिर से मन और बुद्धी को स्थित करो। ड्रिल अच्छा चारो और के सदा सेवा के उम्मग उच्साह में रहने वाले सेवाधारी आत्माएं। सदा स्व पुरुशार्थ और सेवा दोनों का बैलेंस रखने वाली ब्लिस्पुल आत्माएं। सदा नी स्वार रहम दिल बन सर्व आत्माओं प्रती सक्चा रहम करने वाली विशेश आत्माएं। सदा सेकेंड में अपने को कर्म बंधन वा अनेक रोयल बंधनों से मुक्त करने वाले तीवर पुरुशार्थी आत्माओं को बाप दादा का याद प्यार और नमस्ते। वर्दान आग्य प्याकारी बन बाप की मदद वा दुआओं का अनुभव करने वाले सफलता मूर्थ भव। बाप की आग्या है मुझ एक को याद करो। एक बाप ही संसार है इसलिए दिल में सिवाए बाप के और कुछ भी समाया हुआ नहो। एक मत एक बल एक भरोसा जहां एक है वहां हर क संसकार्य में सफलता है। उनके लिए कोई भी परिस्थिती को पार करना सहज है। आग्या पालन करने वाले बच्चों को बाप की दुआएं मिलती हैं इसलिए मुश्किल भी सहज हो जाता है। स्लोगन नए ब्राहमन जीवन की स्मृती में रहो तो कोई भी पुराना संसका इमर्ज नहीं हो सकता।